नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, अभी जो 2019 में Rajasthan Police Constable के 5000 वैकेंसी पर रिक्रूटमेंट निकली है, तो सभी के दिमाग में एक ही क्वेश्चन चल रहा है कि अब की बार कौन से यूनिट या फिर ज़िले से फॉर्म भरे जहां पर कट ऑफ कम रहने की संभावना है और आपका सिलेक्शन हो जाए। तो इस वीडियो में ये डाउट आपके पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर जो अभी 33 जो यूनिट में वैकेंसी निकली है, तो इन सभी का मैंने डाटा कलेक्ट कर दिया है, कैटेगरी वाइज कितनी वैकेंसी है और उसमें 2018 और 2013 में क्या कट ऑफ गई है, और इन सभी का गहन विश्लेषण करके आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहना। और ये सभी डाटा का विश्लेषण और कलेक्ट करने में काफ़ी ज़्यादा समय लगा है, तो इस बात पर एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। और राजस्थान पुलिस भर्ती से जुड़ी पल पल के अपडेट जानने के लिए अभी आप चैनल को सब्सक्राइब करके पास के बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो मेरिट है वो पिछली भर्ती की भांति ज़िले वाइज ही जाएगी। ऐसा नहीं कि पूरे राजस्थान में एक ही मेरिट नहीं जाएगी। यहाँ पर अलग अलग ज़िले में जो भी थर्टी थ्री यूनिट है, इन सभी की अलग अलग कट ऑफ है वो रहने वाली है। और अपन जान लेते हैं 2020 में वैकेंसी डिटेल ज़्यादा से कम के क्रम में, यानी सबसे ज़्यादा वैकेंसी कहाँ पर है और सबसे कम कहाँ पर है, तो ये अपन एक क्रम में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करें कि ज़्यादा वैकेंसी कहाँ पर है, तो आयुक्तालय जयपुर में पिछली भांति अब की बार भी वैकेंसी सबसे ज़्यादा है। टोटल पाँच सौ बत्तीस पोस्ट है यहाँ पर। और इसमें भी आप अलग-अलग देख सकते हो, जनरल की कितनी है, ईडब्ल्यूएस की कितनी है और ओबीसी की कितनी है। तो ओबीसी की जैसे कि आप देख रहे हो जीरो वैकेंसी है। अब बहुत से कैंडिडेट के दिमाग में ये भी सवाल आ रहा है कि हमारे यहाँ पे ओबीसी में जीरो वैकेंसी है, तो क्या हम यदि यहाँ से फॉर्म भरें तो अपना सिलेक्शन हो जाएगा? बिल्कुल, जो जनरल की वैकेंसी है वो सभी के लिए, मतलब वो ईडब्ल्यूएस वालों के लिए भी है, ओबीसी वालों के लिए है, एससी और एसटी सभी के लिए जनरल की वैकेंसी है वो ओपन है। यदि आपकी कट ऑफ जनरल से प्लस आ जाती है तो आप यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा। तो जनरल की जो भी वैकेंसी है वो ओबीसी के लिए भी है और एससी एसटी के लिए भी है। तो जनरल की 328 है, ईडब्ल्यूएस की तिरपन है। ईडब्ल्यूएस की वैकेंसी में आप नहीं जा सकते, ओबीसी हो चाहे एससी एसटी, क्योंकि इनको अलग से दस परसेंटेज का आरक्षण मिल चुका है। और 2018 में कट ऑफ भी आप देख सकते हो, ये जो कट ऑफ मार्क्स हैं ये 75 में से हैं, जो कि फिजिकल के लिए कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है, जो रिटर्न पेपर है उसकी है, क्योंकि जो फाइनल कट ऑफ है वो वेबसाइट पर सभी यूनिट की नहीं आई है। जो भी आई है मैंने ऑब्लिक में लिख दिया है। ये फाइनल जो ऑब्लिक वाली है ये आपके आउट ऑफ सौ में से जो फाइनल कट ऑफ गई है, और ये जो 2013 वाली है ये 100 में से है जो कि फाइनल कट ऑफ है। तो 2013 के भी देख सकते हो आप, 2018 का भी डाटा यहाँ पे देख सकते हो। बाकी यदि आप जानना चाहते हो सभी कैटेगरी की 2018 में क्या कट ऑफ गई है तो वो pdf भी है जो कि आपकी रिटर्न की कट ऑफ है। तो ये मैं टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर सभी जो यूनिट और डिस्ट्रिक्ट है उनकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ आपको देखने को मिल जाएगी।
अब बात कर लेते हैं अपन ये वैकेंसी की, और वैकेंसी के नेक्स्ट बात करें तो जिला कोटा ग्रामीण की जयपुर आयुक्तालय के बाद में है सबसे ज़्यादा पोस्ट है। और यहाँ पे टोटल पोस्ट का मैं बता रहा हूँ सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, बाकी आप अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग देख सकते हो ये डिटेल भी। तो कोटा ग्रामीण में 217 पोस्ट हैं, इसमें ओबीसी की पोस्ट हैं, अच्छी खासी पोस्ट हैं। बाकी कट ऑफ है वो भी कोटा ग्रामीण में कम गई है, आप देख सकते हो 2018 में और 34 गई है। बाकी जो ये फाइनल कट ऑफ गई है 2018 की, जो कि दौड़ होने के बाद आउट ऑफ 100 मार्क्स की बात करें तो यहाँ पर जो फाइनल कट ऑफ रिटर्न से 15 से 20 मार्क्स प्लस होके गई हैं। 15 मार्क्स तो वैसे आपको पता है दौड़ के हैं, तो 15 से लेकर 20 मार्क्स प्लस हुए हैं आपके फाइनल कट ऑफ में, क्योंकि ये बहुत ही कम कारण है कारण है कि पार्ट बी में कैंडिडेट पास ही नहीं हुए। जो पास हुए लगभग सभी का नंबर आ गया था आपके फिजिकल के लिए, और जिन्होंने अच्छी दौड़ कर ली थी 10 मार्क्स प्लस में तो उन सभी का हो गया था, जिनका फिजिकल नंबर आया फाइनल में हो गया था। और ये आउट ऑफ 100 में से हैं 2013 की, और 2013 की जो कट ऑफ गई है ना आउट ऑफ 100 में से, वो लगभग सभी यूनिट की 70 से 75 तक है, और 2-3 यूनिट है जिनकी 60 है, बाकी सभी की लगभग एवरेज इक्वली गई है। नेक्स्ट यहाँ पे यूनिट की बात करें आपके, वो है सिक्स्थ बटालियन आरएसी धौलपुर। अब जो भी आरएसी की बटालियन है इन सभी की कट ऑफ है वो पिछली में काफ़ी कम गई है, और अब की बार वैकेंसी भी अच्छी है, तो यहाँ से आप ज़रूर ट्राई कीजिए। वैसे आरएसी की जो योग्यता वो एट्थ पास है, बाकी की है वो टेंथ पास है। तो यहाँ पर ये आरएसी की अच्छी खासी पोस्टें हैं सभी यूनिट में, तो यहाँ पर आपका अच्छा चांसेस बनता है यदि आप अप्लाई करते हो। बाकी लास्ट में आपको बता दूंगा टॉप सेफ जोन कौन से हैं। तो ये आरएसी धौलपुर की एक सौ छियासठ वैकेंसी है, और इसकी कट ऑफ देखिए 33 मार्क्स गई है ये पिचहत्तर में से आपकी 2018 में, और बावन मार्क्स गई हैं इसकी फाइनल, क्योंकि वेबसाइट पर इसकी फाइनल कट ऑफ डाल दी थी, जो भी यूनिट की डाली मैंने आपको ऑब्लिक करके बता दी है। तो बावन मार्क्स ये फाइनल की आरएसी धौलपुर की गई है। और नेक्स्ट यहाँ पे बात करें भिवाड़ी की, जो कि ज़िला अलवर की वैकेंसी है, 145 है, और ये आप डिटेल देख सकते हो। और बाकी इसकी आपको मैं pdf फाइल भी अवेलेबल करा दूंगा जल्दी टेलीग्राम चैनल पर, तो उसको आप ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए। और जो भी कैंडिडेट तैयारी कर रहे हैं रेलवे और एसएससी एग्जाम के लिए, उनको चाहिए प्रीवियस ईयर के पेपर, तो यहाँ पर सभी पेपर अवेलेबल हैं। रेलवे के जो सभी 10 एग्जाम हुए हैं 2018-19 में ऑनलाइन पेपर, ये देख सकते हो। ये आपको डिस्काउंट डील के तहत मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेमेंट की लिंक है, पेमेंट के बाद यहाँ पर आप व्हाट्सएप कीजिए, या फिर आपको वहाँ से भी pdf फाइल मिल जाएगी। और ये सभी 85 में है। इसी प्रकार से एसएससी के सभी पेपर भी अवेलेबल हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कीजिए। अपन बात कर रहे थे अलवर की, तो अलवर की 145 है। उसके बाद जो वैकेंसी है वो जीआरपी अजमेर की है, 124 यहाँ पे वैकेंसी है, और इसमें जनरल की एक भी पोस्ट नहीं है। तो जनरल वाले कैंडिडेट जो भी हैं, जो ईडब्ल्यूएस में नहीं आते हैं, तो वो उन इनसे नहीं भरे, क्योंकि यहाँ पे पोस्ट नहीं है जनरल की। बाकी ईडब्ल्यूएस की 12 वैकेंसी है और ओबीसी की अच्छी खासी पोस्ट है।
एट्टी वैकेंसी है। 2018 में कट ऑफ भी कम गई है, तो ओबीसी वाले कैंडिडेट ये ज़रूर भर सकते हैं जीआरपी अजमेर से। बाकी लास्ट में आपको पता चल जाएगा कौन से टॉप एट सेफ जोन है। और आप जो भी फॉर्म भरते हैं अपने स्वयं विवेक के आधार पर भरिए, किसी के बहकावे में आकर भाई ये यहाँ से भर रहा तो मैं भी यहाँ से भर दूँ, या फिर ये यूट्यूब वाला बता रहा है कि आप यहाँ से फॉर्म भरिए, तो ऐसे करने पर बहुत से ज़्यादा कैंडिडेट फॉर्म भर जाएंगे और वहाँ पे कट ऑफ ज़्यादा चली जाएगी। इसलिए मैं सभी टॉप मोस्ट आपको आठ सेफ जोन बता दूंगा, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग ये वैकेंसी टेबल है इसका अध्ययन करते हुए फॉर्म भर सकते हो कि प्रीवियस ईयर कट ऑफ कहाँ कितनी गई है, तो इन सभी को आपको कंसिडर करना होगा अपने अकॉर्डिंग। और नेक्स्ट यहाँ पे बात करें आपके अजमेर के बाद है वो जिला झालावाड़ की जो वैकेंसी 112 है और इसमें भी सभी कैटेगरी की अच्छी खासी पोस्ट हैं। और प्रीवियस ईयर कट ऑफ भी देखिए आप, यहाँ पर झालावाड़ की जो कट ऑफ है वो काफ़ी ज़्यादा गई है, सबसे अधिक आप टॉप ज़्यादा जाने वाली कट ऑफ में कह सकते हो, इक्यावन मार्क्स गई है आउट ऑफ पचहत्तर में से। 2013 में आपकी 71 थी। बटालियन आरएससी कोटा जो सेकंड बटालियन है उसकी वैकेंसी 109 है, 21 जनरल की है, 10 ईडब्ल्यूएस की है, 60 ओबीसी की है। प्रीवियस ईयर कट ऑफ काफ़ी कम गई है 2018 में और 2000 आपके 13 में भी, तो ये भी अच्छा जोन है आपके लिए सेकेंड बटालियन आरएससी कोटा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें जिला भीलवाड़ा की, तो भीलवाड़ा में 102 वैकेंसी है, कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा गई है, पिछली बार तिरपन गई है, सबसे ज़्यादा मैं आप इसको मान सकते हो जिला भीलवाड़ा की गई है 2018 में। उसके बाद हनुमानगढ़ है, 98 वैकेंसी है आपकी, इसमें भी अच्छी वैकेंसी है, लेकिन ओबीसी की यहाँ पे कोई भी पोस्ट नहीं है, तो ओबीसी वाले कैंडिडेट हैं। वैसे इनके लिए जो सभी 69 जनरल की हैं वो ओबीसी वालों के लिए भी हैं और नो आपके ईडब्ल्यूएस वालों के लिए हैं, और इसमें कट ऑफ भी कम गई है, तो ये भी अच्छा जोन है जो जनरल कैंडिडेट हैं। अगले की बात करें यहाँ पे हनुमानगढ़ के बाद में गंगानगर 93 आपके टोटल वैकेंसी हैं और इसमें जनरल की काफ़ी कम है, ईडब्ल्यूएस की कम है, लेकिन जो ओबीसी की वैकेंसी है वो ज़्यादा है, 33 है और कट ऑफ भी कम गई है 2018 में। जिला अजमेर की बात करें तो 88 आपकी वैकेंसी है, जहाँ पे चौवन जनरल की है और ओबीसी की कोई भी नहीं है, ईडब्ल्यूएस की 8 वैकेंसी है। कट ऑफ ये ज़्यादा गई है, देखिए अजमेर की जब से ज़्यादा आप देख सकते हो, झालावाड़ की इक्यावन गई, ये 2018 की कट ऑफ है, तिरपन ये अजमेर की है। भीलवाड़ा के आप देख सकते हो तिरपन है, तो यहाँ पर कट ऑफ तो ज़्यादा गई है और वैकेंसी ओबीसी की नहीं है। फिफ्थ बटालियन आरएससी जयपुर की बात करें तो 88 वैकेंसी आपकी फिफ्थ बटालियन आरएससी जयपुर की, जहाँ पर ओबीसी की देखिए बहुत ही ज़्यादा वैकेंसी यहाँ पे 63 है और जनरल की 13 है, ईडब्ल्यूएस की 8 है, कट ऑफ भी कम गई है, तो आरएससी काफ़ी सेफ आप यूनिट कह सकते हो। सभी आरएससी में ये एक ही कंडीशन है जहाँ पर अच्छी खासी वैकेंसी और कट ऑफ कम जाती है इसमें। और फर्स्ट बटालियन आरएससी जोधपुर में 86 वैकेंसी जनरल की कम है, लेकिन यहाँ पे ओबीसी की 31 है, ईडब्ल्यूएस की 8 है, 35 आपकी प्रीवियस कट ऑफ गई है, 70 2013 में गई है, जो कि आउट ऑफ 100 में से ये आपकी 75 में से है। फोर्थ बटालियन आरएससी जयपुर की बात करें तो 83 वैकेंसी है और इसमें आप देखिए जनरल की अच्छी वैकेंसी है 34।
और आठ आपकी ई डब्ल्यू की है, दस यहाँ पे ओबीसी की हैं और प्रीवियस कट ऑफ़ आपके थर्टी सिक्स गई है जो रिटर्न की है और पचपन आपकी फाइनल गई है यहाँ पे। तो आप कह सकते हो लगभग चौदह, पंद्रह से लेकर बीस मार्क्स तक यहाँ पे इंक्रीज हो रही है फाइनल कट ऑफ़ आप रिटर्न के बाद, जो कि रिटर्न में पाँच गुना कैंडिडेट पास करते हैं। जिला कोटा शहर की बात करें तो एट्टी वन आपकी वैकेंसी है, ओबीसी की ज़ीरो है इसमें कोटा शहर में, लेकिन जनरल की यहाँ पे सैंतालीस हैं, ईडब्ल्यूएस की आठ हैं, इक्यावन कट ऑफ़ देखिए काफ़ी ज़्यादा गई, जिला कोटा शहर की प्रीवियस कट ऑफ़ काफ़ी ज़्यादा गई है। जिला पाली की बात करें तो सतहत्तर हैं और पाली में यहाँ पे जनरल की काफ़ी कम वैकेंसी है, पैंतीस आपके ओबीसी की अच्छी वैकेंसी है, अड़तीस यहाँ पे कट ऑफ़ गई है जो कि एवरेज कह सकते हो आप। जिला राजसमंद की आपके चौहत्तर पोस्ट हैं, जो पाली की बाद वैकेंसी है वो जिला राजसमंद की है और आठ यहाँ पे आपके जनरल ई डब्ल्यू एस सात हैं, पैंतालीस ओ बी सी, तो ओबीसी में राजसमंद में अच्छी वैकेंसी है, बत्तीस कट ऑफ़ भी कम गई है, तो ये भी अच्छा आपके लिए सेफ़ रहेगा फॉर्म अप्लाई करने के लिए। जिला बीकानेर में फिर आपके चौंसठ टोटल वैकेंसी हैं, इसमें इकतीस यहाँ पे कट ऑफ़ गई हैं, जो कि सबसे कम आप कह सकते हो, इकतीस से कम कट ऑफ़ किसी की नहीं गई है, तो इकतीस वाले हैं सबसे कम। और आठ यहाँ पे ओबीसी की है, छब्बीस आपकी जनरल की है, छः ईडब्ल्यूएस की हैं और पचहत्तर दो हज़ार तेरह में इसकी कट ऑफ़ गई है। बीकानेर के बाद जो नाइन्थ बटालियन आरएससी टोंक है, और आरएससी टोंक में भी देखिए ओबीसी की पैंतीस वैकेंसी है जो कि जनरल से ज़्यादा है। जनरल ईडब्ल्यूएस की देखिए ये है बत्तीस कट ऑफ़ है, वो भी कम गई है, अड़सठ ये जो 2013 की कट ऑफ़ भी इसमें काफ़ी कम गई है सभी में से, और ये बत्तीस भी कम है, तो ये भी एक सेफ़ यूनिट कह सकते हो। टेंथ बटालियन आरएससी बीकानेर है, इसमें टोटल 62 वैकेंसी है, जहां पर जनरल की नहीं है, ईडब्ल्यूएस की छः है, 26 ओबीसी की है, टोटल यहाँ पे 33 कट ऑफ गई है आपके 2018 में। फिर जिला चित्तौड़गढ़ आ जाता है, इकसठ टोटल वैकेंसी है, ओबीसी की जीरो है, कट ऑफ काफ़ी कम गई है पिछली भर्ती में। सेवन बटालियन आरएससी भरतपुर में आपकी तिरपन वैकेंसी है और इसमें ओबीसी की दो ही है, कम वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस की फाइव है, चौबीस यहाँ पे जनरल की है। और बाकी वैकेंसी टेबल में आप एस सी एस टी की भी देख सकते हो, लगभग एस सी एस टी का ये जनरल ओबीसी के तरह ही वैकेंसी है। और नेक्स्ट यहाँ पे जिला चुरू की बात करें तो चुरू में आपकी बावन टोटल वैकेंसी हैं, जिसमें आठ ओबीसी, तेरह जनरल, पाँच ईडब्ल्यूएस हैं। तो ईडब्ल्यूएस जनरल और ईडब्ल्यूएस इन दोनों की रहेगी, और जो क्योंकि ये जनरल तो सभी के लिए है, पैंतीस आपके इसकी कट ऑफ गई है, पचहत्तर जो 2013 के कट ऑफ है फाइनल वाली। ग्यारहवीं बटालियन जो आरएससी दिल्ली है, बावन वैकेंसी है, कट ऑफ भी काफ़ी कम गई है 2013 और 18 में। और यहाँ पे ओबीसी की तीन है, जनरल की बीस और पाँच आपकी ईडब्ल्यूएस की हो जाती हैं। नेक्स्ट बात करें तो जिला बाड़मेर, तो बाड़मेर में एक भी ओबीसी की वैकेंसी नहीं है, चार यहाँ पे ईडब्ल्यूएस की है, छः जनरल की है, बाकी एससी एसटी की है।
और बाड़मेर में कट ऑफ भी सभी जो, क्योंकि 2000 जो 18 की बात करें 2018 की कट ऑफ को आपको ज़्यादा नहीं देखना है, जो सबसे ज़्यादा गई उसको आप देख सकते हो। बाकी कम का ऐसा है कि वहाँ पर कैंडिडेट पास ही नहीं हो पा रहे थे, पार्ट बी के भाग में कैंडिडेट पास नहीं हो रहे थे, इसके कारण जो भी पास हुए हैं उन सभी का लगभग नंबर आ गया था। तो यहाँ पर आपकी बार पार्ट बी का ऐसा कुछ खेल है नहीं, क्योंकि ओवरऑल आपको पास करना होगा, न कि पार्ट वाइज पास करना है। और बाकी आपकी बार सिलेबस भी चेंज है, तो ये आप कट ऑफ को ज़्यादा कंसिडर मत कीजिए कि कहाँ सबसे कम गई है, लेकिन ज़्यादा वाले को आप देख सकते हो कि यहाँ की जहाँ पर 2018 में ज़्यादा जा सकती है तो आपकी बार तो जाने ही वाली है, क्योंकि उसमें इतना टफ आप कह सकते हो पेपर था पार्ट बी वगैरह। और जिला बाड़मेर हो चुका आपका। एट्थ बटालियन आरएससी दिल्ली की बात करें तो 48 यहाँ पर टोटल वैकेंसी है, नौ जिसमें आपके जनरल की हैं, चार ई डब्ल्यू एस, बारह ओ बी सी की हैं। कट ऑफ देखिए इकतीस तो गई आपके रिटर्न की और फाइनल छत्तीस गई है, मात्र पाँच मार्क्स बढ़ी हैं एट्थ बटालियन आरएससी दिल्ली की, सत्तर आपकी प्रीवियस कट ऑफ है। और फिर यहाँ पे देख सकते हो जो लास्ट आपकी टेबल है हाड़ी रानी महिला बटालियन, और इसमें केवल महिलाओं हेतु है, पुरुष हेतु भी अलग से वैकेंसी है और महिलाओं के लिए भी है। तो हाड़ी रानी महिला बटालियन जो 48 टोटल वैकेंसी है, 2018 में इसकी कोई भी वैकेंसी नहीं थी इस बटालियन की, और 2013 में ज़रूर थी, साठ गई थी कट ऑफ जो कि सबसे कम थी आउट ऑफ सौ में से। और इसमें जनरल की आपकी वैकेंसी नहीं है, तेरह ओबीसी की है, ईडब्ल्यूएस की चार है। थर्ड बटालियन आरएससी बीकानेर की बात करें तो यहाँ पर टोटल सैंतालीस आपके पद हैं और छः इसमें आपके हो जाते हैं जनरल के चार यहाँ पे ईडब्ल्यूएस के है ट्वेंटी, ओबीसी के यहाँ पे सबसे ज़्यादा हैं और कट ऑफ भी कम गई है काफ़ी, चौवन गई है फाइनल कट ऑफ, तैंतीस आपकी रिटर्न की है, सत्तर प्रीवियस हैं। तो जो भी आरएससी बटालियन है वो काफ़ी सेफ यूनिट है। जिला बारह के चौवालीस वैकेंसी हैं, तो ये सभी कम वैकेंसी वाले हैं, नीचे वाली जो टेबल है बारह में चौवालीस हैं और कट ऑफ अड़तालीस गई है प्रीवियस, जो कि ज़्यादा गई है काफ़ी। ट्वेल्थ बटालियन आरएससी दिल्ली में बयालीस वैकेंसी है, जनरल की कोई भी वैकेंसी नहीं है, बत्तीस आपकी कट ऑफ गई और फाइनल पचास गई है। देखिए अट्ठारह मार्क्स इंक्रीज हुई है यहाँ पर, तो पंद्रह से लेकर बीस marks final cut off increase हुई है दो हज़ार अट्ठारह में। और उनहत्तर जो मार्क्स आपके दो हज़ार तेरह की कट ऑफ हैं ये है ट्वेल्थ बटालियन आरएससी दिल्ली का। जीआरपी जोधपुर की बात करें तो यदि आप देखिए आरएससी से अप्लाई करते हो तो आपके ऐसे पछतावा नहीं होगा कि यहाँ पे कट ऑफ बहुत ही ज़्यादा चलेगी, लगभग एवरेज सभी में इक्वल आपकी रहेगी कट ऑफ। और जीआरपी जोधपुर में जो 40 वैकेंसी हैं, एक आपके जनरल की है, 17 ओबीसी की यहाँ पे ज़्यादा हैं। जीआरपी जोधपुर में टोटल 40 हैं, उनतालीस आपकी कट ऑफ गई है 2018 में, 13 में नहीं थी इसकी वैकेंसी। जिला जैसलमेर में 38 हैं और जिसमें जनरल ओबीसी कोई भी पोस्ट नहीं है, सभी जनरल ईडब्ल्यूएस एससी एसटी की हैं। इकतीस कट ऑफ है जो कि सबसे कम आप कह सकते हो 2018 में। 77 गई थी जो सबसे अधिक में आई थी 2013 में। जिला जैसलमेर और बाड़मेर की 2013 में सबसे अधिक गई थी, जो कि यहाँ पे मेल कैंडिडेट की। ये सभी जो कट ऑफ है ये मेल कैंडिडेट की हैं, जो जनरल मेल हैं, ये कट ऑफ सभी जनरल मेल कैंडिडेट की, ओबीसी के लिए एससी एसटी के लिए नहीं है।
और क्योंकि S C S T O B C की इससे कम ही गई है लगभग। हाड़ी रानी महिला बटालियन, और ये हाड़ी रानी महिला बटालियन नारोली अजमेर, ये सिर्फ पुरुषों हेतु, नाम तो महिला का लेकिन इसमें पुरुषों की अलग से हैं और इनकी महिलाओं की अलग से वैकेंसी, तो सत्रह टोटल आपके हैं पुरुषों हेतु और पाँच इसमें ओबीसी की हैं, जनरल की नहीं है, ईडब्ल्यूएस की दो हैं और प्रीवियस 2013 में इसकी साठ गई है जो कि सबसे कम कट ऑफ गई है। तो ये तो आपकी हो गई कहाँ कितनी वैकेंसी है और 2013-18 में कट ऑफ है वो कहाँ कितनी गई है। तो ये पूरी आपको वैकेंसी टेबल टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, आप इसका ज़रूर विश्लेषण कीजिए कि कहाँ पर कितनी वैकेंसी है और आपको कहाँ अप्लाई करना चाहिए। और ये जो कट ऑफ बताई है ये जनरल की है, मेल कैंडिडेट की है। और इसमें 2018 में क्या हुआ कि ओबीसी में बहुत सी जगह कट ऑफ है वो ज़्यादा चली गई है, फीमेल की भी, जनरल मेल से फीमेल की कट ऑफ ज़्यादा है, ओबीसी की भी ज़्यादा है। इसका कारण है कि वहाँ पे कैंडिडेट पास ही नहीं हो रहे थे, पार्ट बी में फेल हो रहे थे, इसकी वजह थी जहाँ पर कट ऑफ ज़्यादा गई थी। और अब थोड़ा मैं 2018 का आपको डाटा बता देता हूँ कहाँ कितनी वैकेंसी थी और कितने कैंडिडेट यहाँ पे। तो ये तो बताया गया है कि टेबल में आपके कौन सा कॉलम क्या बता रहा है। 2013 की बात करें सबसे पहले तो कट ऑफ आपकी 100 में से मैंने बताई है और वैकेंसी 2013 में बारह हज़ार एक सौ अठहत्तर थी। और 2013 में सबसे कम जो कट ऑफ गई थी वो बांसवाड़ा में गई थी, आपके ये जनरल मेल कैंडिडेट की है और फीमेल की कम गई थी इससे भी, और क्योंकि फीमेल और मेल को यहाँ पे अलग अलग रिजर्वेशन है तो इनकी कट ऑफ भी अलग अलग गई थी। इकसठ पॉइंट सैंतीस गई थी जो सबसे कम थी, ये फाइनल कट ऑफ है। ओबीसी की दौसा में सबसे कम गई थी सौ में से, 2013 का ये सिनेरियो है। 2013 में सबसे ज़्यादा गई थी वो बाड़मेर की गई थी जो कि 77 गई थी, ओबीसी की 75 वो बाड़मेर की सबसे ज़्यादा गई थी। और अभी मैं 2018 की बात करूं जो वैकेंसी आई थी तेरह हज़ार एक सौ बयालीस पदों हेतु, तो 2018 में जो सबसे ज़्यादा गई है कट ऑफ जनरल मेल की बात करें तो तिरपन मार्क्स है वो हाईएस्ट कट ऑफ गई है रिटर्न की आउट ऑफ पचहत्तर में से, जो कि भीलवाड़ा और अजमेर की गई है। उसके बाद इक्यावन मार्क्स गई है कोटा शहर और झालावाड़ की, और उनचास मार्क्स गई हैं आयुक्तालय जयपुर की, अड़तालीस गई हैं बारह और अलवा की, अलवर की। तो ये सबसे ज़्यादा जो कट ऑफ गई है 2018 में, ये यूनिट आप देख सकते हो। और 2018 में सबसे कम है, तो कम तो बहुत से जोन यहाँ पे आप यूनिट में गई हैं, क्योंकि यहाँ पे पार्ट बी में फेल हो रहे थे कैंडिडेट और सबसे कम कट ऑफ चली गई है लगभग सभी यूनिट में। तो 31 मार्क्स जो सबसे कम कट ऑफ पचहत्तर में से गई है वो बीकानेर और जैसलमेर एट्थ आर में गई हैं। बत्तीस मार्क्स की बात करें तो ये गई हैं Delhi R S C, twelfth R S C Delhi, Barmer eleventh R S C, Rajsamand है चित्तौड़गढ़ नाइन्थ आर एस सी और सेकेंड आर एस सी। तो आर एस सी की लगभग सभी की कट ऑफ बहुत ही कम गई है 2018 में। और इन सभी जो वैकेंसी टेबल है अब की बार 2019 में कितनी वैकेंसी आई है, प्रीवियस कट ऑफ है, तो सभी का डाटा विश्लेषण किया मैंने तुलना करके कहाँ पर जनरल की वैकेंसी ज़्यादा है, कहाँ पर ओबीसी की है। तो यहाँ पर दो टेबल मैं आपको बताने वाला हूँ। टॉप एट जो सेफ यूनिट हैं इसमें दो टेबल में सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं जनरल और ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट कहाँ से अप्लाई करें अब की बार, उनके लिए सेफ जो यूनिट है वो कौन सी रहेगी। बाकी आप अपने विवेक के अनुसार ही अप्लाई कीजिए और यदि यहाँ से मैं बताता हूँ सभी कर देते हैं तो आपकी कट ऑफ बढ़ सकती है, इसलिए मैं ज़्यादा यहाँ पे आपको बता रहा हूँ यूनिट और बाकी वैकेंसी टेबल के अकॉर्डिंग आप कर सकते हो। तो यहाँ पे सेफ यूनिट की बात करें तो सिक्स्थ बटालियन आरएससी धौलपुर अच्छी, यहाँ पे आरएससी सभी अच्छी हैं, तो 115 वैकेंसी भी काफ़ी ज़्यादा है। ये जो वैकेंसी ये जनरल और ईडब्ल्यूएस का टोटल करके, क्योंकि जो ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट हैं उनके लिए जनरल भी हैं और जनरल ईडब्ल्यूएस काफ़ी जनरल कैंडिडेट ईडब्ल्यूएस में अब की बार आ गए हैं। और जो 2018 में कट ऑफ है वो भी काफ़ी कम गई थी, 33 मार्क्स गई थी रिटर्न की और फाइनल बावन गई थी। सिक्स बटालियन आरएससी धौलपुर अच्छी यूनिट है अब की बार अप्लाई करने के लिए, वैकेंसी भी अच्छी है। कोटा ग्रामीण की बात करें तो यहाँ पर आपके 95 टोटल जनरल और ईडब्ल्यूएस की वैकेंसी है और प्रीवियस कट ऑफ भी कम गई है। ऐसा नहीं कि मैं वहाँ जहाँ पर सबसे ज़्यादा वैकेंसी है उसके अकॉर्डिंग ही बनाई गई, ऐसा बिल्कुल नहीं है। प्रीवियस कट ऑफ को ध्यान में रखा गया है और प्लस क्योंकि सबसे ज़्यादा वैकेंसी पर कट ऑफ ज़्यादा ही जाएगी तो इन सभी को मैंने ध्यान में रखा है। उसके बाद जिला हनुमानगढ़ आपके लिए अच्छी यूनिट है, यदि आप आरएससी से अप्लाई नहीं करते हो तो, तो कोटा ग्रामीण है हनुमानगढ़, यहाँ पर अठहत्तर टोटल वैकेंसी है जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए, 33 जो कट ऑफ 2018 में गई है। उसके बाद फोर्थ बटालियन आरएससी जयपुर में भी अच्छी वैकेंसी है और कट ऑफ भी कम जाने की संभावना है, तो 42 जनरल और ईडब्ल्यूएस की पोस्ट है टोटल। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे जो यूनिट है वो जिला बीकानेर है, तो 32 total vacancy general plus EWS के लिए। सेकेंड बटालियन नेक्स्ट यहाँ पे आ जाती है आरएससी कोटा, जहाँ पर 31 वैकेंसी है, कट ऑफ भी कम गई है इन सभी की प्रीवियस जो 2018 में गई है, 2000 और 13 में भी इसमें कम ही गई थी, ज़्यादा नहीं गई थी सभी में। जिला चित्तौड़गढ़ नेक्स्ट आपके 34 वैकेंसी है, कट ऑफ भी 32 गई है आपके 2018 में। फिर यहाँ पे लास्ट है कि इलेवंथ बटालियन आरएससी दिल्ली 25 वैकेंसी है। तो ये सभी आपके टॉप एट सेफ यूनिट आप कह सकते हो और ये आपको मिल जाएगी जो टेबल है pdf फाइल टेलीग्राम चैनल पर, तो उसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, जहाँ पर आपको बहुत से एग्जाम की pdf फाइल अवेलेबल हो जाती है फ्री ऑफ कॉस्ट। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें आपके ओबीसी वाले कैंडिडेट, तो ओबीसी वाले के लिए एक तो ओबीसी की पोस्ट है और प्लस जो जनरल की पोस्ट है, यदि उनकी कट ऑफ है वो जनरल से ज़्यादा आ जाते हैं मार्क्स, तो वो जनरल की भी सभी उनके लिए वैकेंसी रहती है। तो यहाँ पर टेबल में मैंने जो वैकेंसी बताई है ओबीसी वाले कहाँ से अप्लाई करें, वो ओबीसी प्लस जनरल दोनों को मिलाकर हैं। तो सबसे पहले ओबीसी की बात करें तो सेकेंड बटालियन आरएससी कोटा अच्छी यूनिट है आपके लिए, क्योंकि यहाँ पर 60 तो ओबीसी की वैकेंसी है और 21 है आपके जनरल की टोटल इक्यासी वैकेंसी है। पिछली कट ऑफ भी कम गई है 35 आउट ऑफ 75 में से। फिर यहाँ पे फिफ्थ बटालियन आरएससी जयपुर आ जाता है, जहाँ पर तिरसठ आपकी ओबीसी की वैकेंसी है, जनरल की तेरह तो टोटल छिहत्तर वैकेंसी है। तो आरएससी की जो भी यूनिट है अच्छे चांसेज है, कम कट ऑफ रहने की आपकी संभावना बन रही है।
और फिफ्थ बटालियन आरएससी जयपुर छिहत्तर वैकेंसी है, कट ऑफ भी कम गई है 2018 में। नेक्स्ट यहाँ पे जिला कोटा ग्रामीण, जहाँ पर आपके जनरल की है यहाँ पे चौहत्तर वैकेंसी, ओबीसी की है चौवालीस वैकेंसी, टोटल 118 है। तो यदि आप वैकेंसी देखेंगे तो जिला कोटा ग्रामीण की यहाँ पर सबसे ज़्यादा रहेगी और 35 मार्क्स कट ऑफ गई है previous. Six battalion RSC Dholpur है फिर जहाँ पर 116 टोटल वैकेंसी है, 17 ओबीसी की है और निन्यानवे आपकी जनरल की है, 33 कट ऑफ गई है प्रीवियस इसकी। और नेक्स्ट यहाँ पे जीआरपी अजमेर, जहाँ पे जनरल की कोई भी वैकेंसी नहीं है, ये जो सभी 80 हैं ये ओबीसी की है, कट ऑफ आपके 40 के है प्रीवियस, तो इन सभी में सबसे ज़्यादा कट ऑफ है इनकी अजमेर की, लेकिन ओबीसी की अच्छी वैकेंसी इसमें। जिला राजसमंद में आपके 45 जो वैकेंसी है वो ओबीसी की है, 8 जनरल की है, तो तिरपन वैकेंसी आपके लिए हो जाती है। यहाँ पे 36 प्रीवियस कट ऑफ है, तो ये भी अच्छी यूनिट है। नेक्स्ट यहाँ पे जो गंगानगर और नाइन्थ बटालियन आरएससी टोंक है, तो गंगानगर में टोटल आपके उनचालीस वैकेंसी है ओबीसी वालों के लिए, जहाँ पर ओबीसी प्लस जनरल की ओबीसी की तैंतीस है, जनरल की छः है, कट ऑफ भी कम गई प्रीवियस। और ये आरएससी टोंक है आपके नाइन्थ बटालियन, इसमें पैंतीस ओबीसी की है, तेरह जनरल की है, अड़तालीस टोटल वैकेंसी है। तो ये ओबीसी के लिए मैं मानता हूँ कि टोटल ये आठ सेफ यूनिट रहेगा आपके अप्लाई करने के लिए। बाकी आप वैकेंसी टेबल देखते हुए ही अप्लाई कीजिए जो मैं बता रहा हूँ, ये आप मत मान सकते हो, लेकिन यहाँ से आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा कि कहाँ से अप्लाई किया जाए इस वैकेंसी टेबल से, और जो मैंने विश्लेषण किया है इसका आपको ज़रूर फ़ायदा मिलने वाला है। बाकी यहाँ पे आप वैकेंसी टेबल को अपनी कैटेगरी अनुसार देखकर स्वयं विवेक का प्रयोग करके ही फॉर्म अप्लाई करें। और ये सभी डाटा कलेक्ट करने में काफ़ी हार्डवर्क लगा है, तो अभी आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए, पास के बेल आइकन को भी क्लिक कर देना और कमेंट करके बताइए आप कौन से ज़िले से बिलोंग करते हो और आप कहां पर फॉर्म अप्लाई करने वाले हो, यहां पर देखते हुए जो मैंने टेबल वगैरह बताई है। और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।